हेल्लो एवरिवन आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चानल ऑन स्क्रीन रिप्यू में और इस वीडियो में आम कंपेर करने जा रहे हैं मोटोरला वर्सेज जेप्रोनिक्स अउंडबर को और आप देख सकते हैं जो मोटोरला को मोडल में ने क्या GEफ किया हुआ है बर इन。」 और जो इंपॉटन फीचर्स होते हैं वह भी मैं ने पेले ही नोट दॉड़ करकर है है तो वस इन ही इमपॉटन फीचर्स के हैं मैं दोनो ignored को यह आपे स्टेप पर स्टेप कंपार करूंगा और वीडियो के इन में आप कट्लूड करेंगे कि कौन सा सवाइब लेना आपके लिए पाहतर रहेगा तो प्लीज वीडियो को लास तर देखें ताकि आपको आपको मनपसंद सांद बार पर्चेस करने में कुछ हेल्प मिले तो वीडियो करते हैं अब देख सकते हैं मोड़ोल आएंपी सांद एक्स में जो आपको टोटल पावर आटपुट मिल रहा है वो है वह बन सिक्स्टी वैट का आरेमेस पावर आटपुट और हमारे सेबरोनिक का वो भी बन सिक्स्टी वैट का आरेमेस पावर आटपुट ही हम यहाँ पर मिल रहा है तो क्या होता है पावर आटपुट से आपके सांद के क्वालिटी पे तो कोई इंपक्त नहीं होता बट जो आपके सांद का लाउटने से वह थोड़ा सा यहां पर अफेट करता है favor cancler करें तो power output के ज्यादा होने से जो संद बार कर लाब अदने से वह थोड़ा में ज्यादा मिलता है तो बस यही होता है पावर आटपुट उसके इसके अलावा आपके जो sound की quality है space का कोई effect नहीं होता है तो comparison करने के लिए हम power output को concealer करते हैं क्योंकि power output से ही हम थोड़ा सा soundbar को easily compare कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं जो Motorola MP sound X है उसमें जो आपको power output मिल रहा है वो है 160 Watt का RMS power output और हमाला सेबरोनिक्स का जो soundbar है 6000 प्रो इसमें भी हमें सेवी power output मिल रहा है वाद 60 Watt का RMS power output तो power output में दूनों soundbar सेवी है उसके बाद अगर हम subwoofer की बात करें तो हमें Motorola MP sound X में जो subwoofer मिल रहा है वो है 60 Watt का wireless subwoofer तो subwoofer का power output आप देख सकते हैं तो क्या होता है जो subwoofer के soundbar के साथ होने से जो बेस होता है वो हमें काफी हेवी बेस यहाँ पर मिलता है अगर आपके soundbar के साथ आपको अगर subwoofer मिल रहा है तो वहाँ पर आपको काफी thumping bass experience करने को मिलेगा अगर आप कोई action movie देख रहे हो या कोई music सुन रहे हो तो वहाँ पर आपको काफी enhanced sound quality experience करने को मिलेगी अगर आपको subwoofer मिलता है आपके soundbar के साथ क्योंकि यहाँ पर जो बेस होता है वो काफी heavy bass आपको subwoofer से के living room या drawing room में कहीं भी place कर सकते हो आपर वायर management का कोई problem नहीं होता है और अगर हम motorola की बात करें तो मोटरोला में 60 वैट का wireless subwoofer मिल रहा है तो wireless subwoofer का यह दोनों soundbar में advantage है दोनों जो है वो wireless subwoofer है तो यह बहुत पड़ा advantage हो जाता है वायर management का issue solve हो जाता है यह हमारा उसके बाद की feature के हम बात करें तो soundbar के अगर हम बात करें तो soundbar motorola MP7X का जो soundbar है वो 100 बैट का soundbar हम यहाँ पे मिल रहा है जो four front firing drivers के साथ आता है comparatively अगर हम zebronics में देखे तो जेबरोनिक्स का जो soundbar है वो है 80 बैट का soundbar जो semi four front firing drivers के साथ ही हमें मिलता है तो आप यहाँ पे देख सकते है पावर आउटपूट टोटल पावर आउटपूट जो है वो 80 बैट का soundbar और 80 बैट का subwoofer मिलके 160 बैट यहाँ जेबरोनिक्स में total power output हमें मिल रहा है और अगर m Israelites में साउंडबर जो है 100 बैट का soundbar है और 60 बैट का subwoofer है तो ऐसे मिला के यह 160 बैट का total power output हमें यहाँ पे मिलता है एक बार soundbar हम देख लेते गाइस जो मोडला का soundbar है यह हमारा प्रवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर करते हैं उसके बात अगर आप करें डॉल्बी डीजिटल तो डॉल्बी डीजिटल मोटरो ना एंपी साथ में मिल रहा है तो क्या होता है जब कभी आपके सांद बार के साथ आपको डॉल्बी कान्फिगरेशन मिलता है तो जो साउंड की क्लियारिटी है वो थोड़ी इनास हो जाती है आपको क्रिस्टल क्लियर साउंड वहापे मिलता है जो सिनेमेटिक एक्सपेरेंस है वह वहापे आपको एक्सपेरेंस करने को मिलता है अगर आपको डॉल्बी वीडियो या डॉल्बी ओडियो प्ले कर रहे हो तो ही आपको Dolby experience आपको वहाँ पी मिलता है और अगर आपको कोई normal audio play कर रहे हो तो आप पे normal ही sound आपको deliver होता है तो modular MP sound X के साथ आपको Dolby digital configuration मिल रहा है बट सेप्रोन इसके soundbar में आपको Dolby digital configuration नहीं मिल रहा है तो यह difference हो जाता है दोनों soundbar का यह Dolby configuration के साथ आता है तो दूसरा Dolby configuration के साथ नहीं आता है उसके बाद के features के हम बाग करें तो connectivity connectivity बहुत important points है क्योंकि connectivity ऐसा है कि connectivity से ही आप आपके soundbar को आपके या GD या RCD के साथ connect कर सकते हो तो connectivity में अब अगर मोटरोल आएंपे sound X के बात करें तो यहां पर हमें HDMI ARC port मिल रहा है optical port, aux port, Bluetooth version 4.2 और USB port यह connectivity options हमें मोटरोल आएंपे sound X में मिल रहा है comparatively अगर हम जेप्रोनिक्स में देखे तो जेप्रोनिक्स में हमें HDMI ARC port, optical port, aux port, Bluetooth version 5.0 और USB port यह लगबक सभी connectivity options हमें जेप्रोनिक्स में भी मिल रहे है तो आप देख सकते हैं दोनों सवंबर के साथ लगबक सभी connectivity options हमें मिल रहे है तो क्या होता है जो connectivity का जो issue है वो दोनों सवंबर में आपको नहीं होने वाला है क्योंकि सभी connectivity options हमें दोनों सवंबर में मिल रहे है तो आप आपके नए या पुराने LED या LCD को आपके इन दोनों सवंबर के साथ easily connect कर सकते हो वहाँ पे connectivity में कोई भी issue नहीं होने वाला है दोनों सवंबर में क्योंकि दोनों सवंबर में लगबक सभी connectivity options है और add-on की अगर बात करें तो दोनों सवंबर के साथ जो HDMI port है वो HDMI ARC port मिल रहा है तो क्या होता है HDMI ARC port से अगर आपके soundbar को आपके LED के साथ अगर connect करते हो तो sound की clarity है वो HD clarity वहापे deliver होती है soundbar से काफी crystal clear sound वहापे आपको मिलता है अगर HDMI ARC port से आप connect करते हो आपके soundbar को आपके LED या LCD के साथ तो तो यह advantage है दोनों सवंबर का कि दोनों सवंबर के साथ आपको HDMI ARC port मिल रहा है तो यहाँ पे आपको काफी clear sound experience करने को मिलेगा अगर आप HDMI port का यूज़ करते हो तो उसके बाद आता है configuration तो दोनों सवंबर 2.1 चानल के साथ आते हैं दोनों सवंबर के साथ आपको stereo sound effect experience करने को मिलने वाला है एक होता है 5.1 चानल एक होता है 2.1 चानल तो क्या होता है 2.1 चानल में आपको stereo sound effect मिलता है और 5.1 चानल सवंबर है आपका तो वहाँ पे आपको surround sound effect मिलता है तो पस यही एक difference होता है 2.1 चानल और 5.1 चानल में तो दोनों सवंबर जो है वो 2.1 चानल है same ही configuration है तो दोनों सवंबर के साथ आपको stereo sound effect experience करने को मिलने वाला है तो यह stereo sound effect भी काफी बहतर ही sound effect होता है आपको मिलता है और 2.1 चानल में आपको stereo sound effect मिलता है तो यह भी काफी बहुत मतलब बढ़िया experience है बढ़िया sound experience है यह भी 5.1 चानल में आपको क्या होता है आपके sound bar और subwoofer के अलावा दो extra speakers मिलते है तो वो speakers से आप surround sound effect experience कर सकते हो वो speakers आपको आपके back side में place करना होता है और 2.1 चानल में आपको एक sound bar मिलता है और एक subwoofer मिलता है तो यह दो unit मिला कि आपको 2.1 चानल का sound effect प्रोवाइड करते है जो stereo sound effect होता है वो प्रोवाइड करते है तो दोनों sound bar 2.1 चानल है उसके बाद अगर बात करें wall mount की तो हाँ दोनों sound bar के साथ wall mount kit आती है तो दोनों sound इसके साथ जो वाल मांट कीट है वो आती है तो यह एक किसी किसी सौंडबर में आप्षिन नहीं होता है तो वो समरा में किसी टेबल पे टॉप कर प्लेस करना होता है बत यह दोनों सांबर में एक एडवांटेज है कि आप वाल मॉंट भी कर सकते हो उसके बाद के मारे फीचर साथ है आप देख सकते हैं जो लांच डेट है जो फर्स्ट अवेलेबल हुआ था मोटर लांच डेट हो जाती है उसके बाद बात करें प्राइस की तो मोटर लांपी सांड एक्स की जो अभी प्राइस चल रही है वह है जो लांपी सांड एक्स है वह काफी महेंगा है अमारे जेप्राइस के सांडबर से लगबग तो थाउटेन 500 का डिफ्रेंस है एक दोनो soundbar में उगर आप स्पेसिफिकेशन वाइस देखें दोनो soundbar को तो दोनो soundbar के जो specification से लगबख सेमी है अब देख सकते power output भी similar है जो connectivity option से वो भी दोनो soundbar के साथ को same connectivity options मिल रहे है हां डिजिटल dolby प्राइस की बात करें हम तो प्राइस में काफी डिफ्रेंस है तो यह हो जाता है हमारा अगर कोई बजेट की बात आती है तो गाइस डेफिनिटी आप जेप्राइस को प्रेफर कर सकते हो और अगर बजेट इश्यू नहीं है तो आप मोटरोला को देख सकते हो अगर आप देखे तो आपको चाहिए तो आप मोटरोला में डालभी डीट्र काफीडिटल कांफीगरेशन अगर आपको चाहिए तो आप Neutrala को भी prefer कर सकते हैं बड़ प्राइसवाइस देखे तो जेप्रोनिक्स बेटर है इस प्राइस में क्योंकि मोर्य जेप्रोनिक्स में आपको काफी काफी options मिल रहे है काफी पहतर स्पेसिफिकेशन्स आपको सेप्रोनिक्स के सोंब्यर में मिल सबूफर और वर्लेस सबूफर का बहुत बड़ा आडवाइज होता है सबूफर को लगभग के आपको मिल रहे हैं दोनों सव्ट के साथ दोनों सव्ट आरा वाल मांड कर सकते हों तो बस यह हो जाता है जाज का कंपेरिजन और अगर अगर हम साउंड़ बात करें तो साउंड़ आप सेप्रोरिक्स का 80 वैट का सौंड़ रहे जो 4 फ्रंट फ्रेरिंच ट्राइवर्स के यहालन का कंपरीजन वीडियो्स तो आपको नूटािफिकेशन में तो तो थैंक यू इस वीडियो में। जो झाल भी जो झाल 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 झाल